हेलो गाइस, Vedemy के लेट्स मेमोराइज ट्रिक सीरीज में आप सबका स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो होगा एंटीबायोटिक्स। तो हम देखते हैं कि एंटीबायोटिक्स में हम क्या-क्या याद कर सकते हैं। ठीक, तो एंटीबायोटिक्स में जनरली जो क्लास हैं, एंटीबायोटिक्स के क्लास हैं वो कुछ ऐसे हैं, मतलब, अ, जो general common most common classes हैं वो यही हैं: aminoglycosides, cephalosporins, tetracyclines, penicillin, sulfonamides, fluoroquinolones, macrolides, carbapenems, lincosamides and glycopeptides. Okay, तो अब इन सब में एक, एक चीज़ें हैं, जैसे अमाइनोग्लाइकोसाइड क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। सिफेलोस्पोरिन्स क्या करते हैं, सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। टेट्रासाइक्लिन प्रोटीन सिंथेसिस को। तो जनरली तीन मैकेनिज्म है एक तरह से कि कुछ सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं, कुछ प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं और कुछ जो है वो फोलेट, अ, और डीएनए रेप्लिकेशन को इनहिबिट करते हैं। तो इनका जो नाम है, अगर हम अमाइनोग्लाइकोसाइड के बारे में बात करें, अमाइनोग्लाइकोसाइड के बारे में बात करें तो जनरली इनके नाम के एंड में जो है वो सीन आता है। तो जब आप सीन, माइसिन, माइसिन या सीन देखेंगे तो आपको जहाँ ये चीज़ें दिख जाएंगी, सीन या माइसिन, तो वो अमाइनोग्लाइकोसाइड होगा। ऐसे ही अगर सिफेलोस्पोरिन्स की बात करें तो इनमें एक प्रीफिक्स आता है सेफ। क्या? सेफ, एस ई एफ भी हो सकता है, एस ई पी एच भी हो सकता है। तो सिफेजोलिन, सिफेलेक्सिन, सेफेक्सलोर, सेफेप्रोजिल, सेफोडॉक्सामाइन, तो इस तरह से सेफ प्रीफिक्स जो आएगा वो सिफेलोस्पोरिन्स के लिए होगा। ऐसे ही टेट्रासाइक्लिन के लिए क्या आएगा, साइक्लिन वर्ड आएगा। बहुत फ्रिक्वेंटली जो भी होगा उसमें टेट्रासाइक्लिन में साइक्लिन वर्ड आएगा, जैसे टेट्रासाइक्लिन, डॉक्सीसाइक्लिन, मीनोसाइक्लिन और टाइगेसाइक्लिन। ऐसे ही पेनिसिलिन के केस में सिलीन आएगा। क्या आएगा? सिलीन आएगा, क्योंकि पेनिसिलिन में भी सिलीन है तो सिलीन आएगा। Amoxicillin, ampicillin, benzylpenicillin, piperacillin, penicillin G, penicillin V, तो सिलीन आएगा। ऐसे ही अगर सल्फोनामाइड्स के बारे में बात करें तो सल्फोनामाइड्स में जो है वो सल्फेक्टामाइड, सल्फेडाजीन, सल्फोडॉक्सिन, सल्फेथाइजोल, इस तरह से सल्फामेथाइजोल, सल्फोमेथॉक्सिजोल, सल्फेनालामाइड, तो इस तरह से सल्फा प्रीफिक्स आएगा। अगर फ्लोरोक्विनोन्स की बात करें तो इनमें जो है वो फ्लॉक्सिन आता है। क्या आता है? फ्लॉक्सिन, सिप्रोफ्लॉक्सिन, जेमीफ्लॉक्सिन, लीवोफ्लॉक्सिन, मॉक्सीफ्लॉक्सिन, नॉरफ्लॉक्सिन, तो इस तरह से फ्लॉक्सिन प्रीफिक्स आता है। और अगर मैक्रोलिड की बात करें तो यहाँ पे थ्रोमाइसिन आता है। क्या आता है? थ्रोमाइसिन। जितने भी मैक्रोलिड्स होंगे उनमें थ्रोमाइसिन आएगा, जैसे इरिथ्रोमाइसिन, रॉक्सीथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन, क्लेरिथ्रोमाइसिन, थ्रोमाइसिन आएगा। अगर कार्बापेनिम्स के बारे में बात करें तो इनके एंड में पैनिम आएगा। कैसे? डोरीपेनिम, एर्टापेनिम, इमीपेनिम, मेरोपेनिम, तो इनमें पैनिम जो है वो सफिक्स में आएगा। ऐसे ही अगर लिंकोसामाइड की बात करें तो इनमें भी, इनमें जो लिन और माइसिन दोनों आता है, जैसे लिंकोसामाइड, क्लिंडामाइसिन, लिन वर्ड आएगा और माइसिन आएगा। अगर ग्लाइकोपेप्टाइड्स की बात करें तो इनमें प्लानिन वर्ड आता है। क्या आता है? प्लानिन, टेकोप्लानिन, रेमोप्लानिन, डेकोप्लानिन। तो इस तरह के वर्ड जो होते हैं इनसे जो है हम याद रख सकते हैं कि कौन सा एंटीबायोटिक क्लास, कौन सा एंटीबायोटिक किस, किस क्लास का है। कि जैसे कि अभी आपसे सिलीन लगा हुआ कोई बोल दे, एमॉक्सिलिन, तो क्या पेनिसिलिन से है। अगर एजिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, तो थ्रोमाइसिन मैक्रोलिड से है। सल्फा कुछ लगा हुआ बोल दे तो सल्फोनामाइड से है। सीफा कहीं लगा हुआ बोल दे तो सिफेलोस्पोरिन से है। साइक्लिन बोल दे तो टेट्रासाइक्लिन से है। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो आपको एंटीबायोटिक्स के नेम्स याद रखने में हेल्प करेगी। प्लस अब बात आती है कि कौन से क्लास में कौन सी सिंथेसिस को इनहिबिट करके बैक्टीरिया पे एक्शन किया जाता है। तो चार क्लासेस जो हैं मैक्रोलिड्स, एमाइनोग्लाइकोसाइड्स, लिंकोसामाइड्स और टेट्रासाइक्लिन, ये ये चारों क्लास जो हैं ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। तो इनको हम कैसे याद रख सकते हैं? इनको याद रख सकते हैं माल्ट प्रोटीन से। बहुत सारे मिल्क बेवरेजेस आते हैं, जो मिल्क पाउडर्स आते हैं, उनमें जो माल्ट जो होता है वो मेन कंटेंट होता है, तो उनको बोलते हैं हम माल्ट प्रोटीन। तो वहाँ से इस चीज़ को याद रख सकते हैं माल्ट प्रोटीन। और ये जो है उनमें क्या क्या आ रहा है माल्ट से? Macrolide, aminoglycoside, lincosamide and tetracycline. ये क्या करते हैं? माल्ट प्रोटीन है ना, तो प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। ऐसे ही जब सल्फोनामाइड्स की बात होगी, सल्फोनामाइड्स की, तो एफ और ओ से आपको याद रखना है कि ये फोलिक एसिड सिंथेसिस को आ, रोकते हैं, फोलिक एसिड सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं। वैसे ही जब हम बात करेंगे सिफेलोस्पोरिन, पेनिसिलिन, कार्बापेनिम, ग्लाइकोपेप्टाइड्स के बारे में, तो ये जो है ये सेल वॉल सिंथेसिस को रोकते हैं। अब हम अपने को ये याद कैसे रखना है, तो अपन याद रख सकते हैं गिल्ली को पेंसिल और गिल्ली को पेंसिल कार चाहिए। कोई लड़की है उसका नाम गिल्ली है, उसको पेंसिल कार चाहिए। कुछ भी याद रख लो, पेंसिल कार चाहिए। ये तो बोलने का मतलब कोई मीनिंग नहीं बन रहा है, बट याद हो जा रहा है ना, गिल्ली को पेंसिल कार चाहिए, पेंसिल कार चाहिए। तो पेन से पेनिसिलिन हो जाएगा आपका, सेल से हम याद रख लेंगे कि ये सेल वॉल सिंथेसिस में को रोक रहा है। गिल्ली को, गिल्ली को में क्या है, ग्लाइको, ग्लाइकोपेप्टाइड्स, ओके, और कार से कार्बापेनिम्स चाहिए। तो अपने को क्या याद हो रहा है, ग्लाइकोपेप्टाइड, कार्बापेनिम्स, पेनिसिलिन और सिफेलोस्पोरिन, ये चीजें जो हैं अपने को याद हो जा रही है। सेल से हम सिफेलोस्पोरिन भी याद रख सकते हैं, सेल, सेल, सिफेलोस्पोरिन और सेल वॉल सिंथेसिस। गिल्ली को पेंसिल कार चाहिए, तो अपने को ये याद हो जाएगा कि सिफेलोस्पोरिन, पेनिसिलिन, कार्बोपेनिम और ग्लाइकोपेप्टाइड। अब इसके बाद आती है फ्लोरोक्विनोन्स की। फ्लोरोक्विनोन्स किसको इनहिबिट करते हैं, डीएनए रेप्लिकेशन को। कैसे इनहिबिट करते हैं, डीएनए गायरेज या टोपोआइसोमरेज पे एक्ट करके। तो अब आपने इतना याद रख लिया कि माल्ट जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए है, सल्फोनामाइड फोलिक एसिड के लिए है। फिर आपको याद हो गया कि गिल्ली को कार चाहिए, मतलब ग्लाइकोपेप्टाइड, कार्बापेनिम, पेन, गिल्ली को पेनिसिलिन कार चाहिए, पेनिसिल, पेंसिल कार चाहिए। तो आपको याद हो जाएगा कि ग्लाइकोपेप्टाइड, पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, कार्बापेनिम, ये जो है वो सेल वॉल सिंथेसिस में एक बच रहा है जो वो है फ्लोरोक्विनोन। तो फ्लोरोक्विनोन के लिए आप याद रख सकते हो कि ये डीएनए रेप्लिकेशन को इनहिबिट करता है और ये कहाँ जनरली काम करता है, डीएनए गायरेज और टोपोआइसोमरेज को इनहिबिट करने का। अब आपको कंफ्यूजन होगी कि जो माल्ट है वो माल्ट में ये प्रोटीन सिंथेसिस को रोकता कैसे है। तो प्रोटीन सिंथेसिस को रोकने का एक ही जो है वो ट्रांसलेशन के टाइम जो राइबोसोम पे इनकी जो है बाइंडिंग हो जाती है और उसके बाद वो फर्दर जो प्रोसेसिंग होती है एमआरएनए चेन की वो रुक जाती है। अब फर्दर जो पेप्टाइड चेन की प्रोसेसिंग होती है वो रुक जाती है। अब ये कैसे रुकती है, कौन किस पे बाइंड होता है, ये याद रखना ज़रूरी है। तो अगर आप माल्ट याद कर रहे हो, M A L T malt याद कर रहे हो, तो आप बड़ी इजीली से याद रख सकते हो, एम ऊपर ए नीचे L T, macrolide, aminoglycoside, lincosamide, tetracycline. Okay, तो एम ए एल टी याद हो रहा है, तो आपको बस याद रखना है फिफ्टी थर्टी, फिफ्टी थर्टी, फिफ्टी थर्टी, ऐसे लिख लेना है। माल्ट फिफ्टी थर्टी, फिफ्टी थर्टी, मतलब जो मैक्रोलिड है वो फिफ्टी एस पे बाइंड करेगा, एमाइनोग्लाइकोसाइड है वो थर्टी एस राइबोसोम पे बाइंड करेगा, लिंकोसामाइड जो है वो फिफ्टी एस पे बाइंड करेगा और जो टेट्रासाइक्लिन है वो थर्टी एस पे बाइंड करेगा। तो इस तरह से इजी हो गया ना ये कि कौन किस पे बाइंड करेगा। मैक्रोलिड्स के जो एंटीबायोटिक्स होंगे वो फिफ्टी पे, अमाइनोग्लाइकोसाइड के थर्टी पे, लिंकोसामाइड के फिफ्टी पे और टेट्रासाइक्लिन के थर्टी पे। तो कितना इजी हो गया। माल्ट याद रखना प्रोटीन सिंथेसिस के लिए और सेल वॉल सिंथेसिस के लिए गिन्नी को पेंसिल कार चाहिए, गिल्ली को पेंसिल कार चाहिए, मतलब ग्लाइको, गिल्ली को ग्लाइको, पेप्टाइड, पेनिसिलिन, सेफेलोस्पोरिन, कार्बापेनिम, ये सारे जो हो गए सेल वॉल सिंथेसिस। फिर फ्लूरोक्विनोलोन के लिए याद करना हमें डीएनए रेप्लिकेशन और सल्फोनामाइड तो अपने आप याद हो रहा है एफओ की वजह से कि फोलिक एसिड सिंथेसिस में आ रहे हैं। तो इस तरह से जो है वो एंटीबायोटिक्स जो है वो शॉर्ट आउट हो जाएंगे आपके कि क्या दिक्कत हो रही है। हमने नाम देखने का तरीका देख लिया कि सिफेलो है तो सिफेलोस्पोरिन, सेफ वर्ड यूज़ हो रहा है, सल्फा है, सल्फो है तो सल्फोनामाइड्स हो गए। इस तरह से एजिथ्रोमाइसिन, ये माइसिन, तो इस तरह की चीज़ें जो हैं ये आपको याद करने में हेल्प कर देगी। एक बार आप खुद भी एनालाइज करोगे ना एक लिस्ट बना के कि ये ऐसे है, ये ऐसे है, तो इसको कैसे याद रखना है, तो आपको खुद भी ये चीज़ें बड़े आसानी से याद हो जाएंगी कि हाँ ये ऐसा ऐसा है तो इसको ऐसे याद करना है। तो मैंने भी कुछ बहुत रॉकेट साइंस नहीं यूज़ किया है, जस्ट यही यूज़ किया है कि अगर कोई नाम ऐसा है और इसके साथ ये ये चीज़ें हैं तो उनको कैसे याद रख सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल है, आप भी ऐसा कर सकते हो। आगे की सीरीज़ में फिर से मिलते हैं नए निमोनिक्स के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।